आओ बच्चों, सुनो कहानी, Bal Katha असली हीरे। कई सौ साल पहले एक सुंदर व विशाल नगर था, स्वपन नगर। वहां का राजा उग्रसेन बड़ा ही दुष्ट व संकुचित हृदय का था। राजा के ऐसे स्वभाव से वहां की जनता बड़ी दुखी थी। एक बार राजा रानी की किसी बात पर इतना खुश हुआ कि उसने रानी के लिए दूर देश से अत्यधिक कीमती हीरे मंगवाने का फैसला किया। हीरे लाने का काम राजा ने अपने छोटे भाई भद्रसेन को सौंपा। भद्रसेन लोगों को प्यार करने वाला और उनके दुख दर्द को समझने वाला था। वह सिपाहियों को साथ लेकर हीरे लेने दूर देश गया, लेकिन लौटा खाली हाथ। राजा को उसने बताया कि समुद्री लुटेरों ने उनसे सब हीरे लूट लिए हैं। रानी को जब हीरों के लुटने का पता चला तो उसने रूठ कर अन्न जल त्याग दिया। इससे राजा को बेहद दुख हुआ। उसने रानी की बड़ी खुशामद की, पर रानी ने राजा की एक ना सुनी। राजा सारा दिन परेशान रहा। दरबार के कामकाज में मन ना लगा तो समय से पहले ही दरबार बर्खास्त कर दिया। राजा अपने कक्ष में उदास बैठा था कि भद्रसेन आया। कहो भद्र, कैसे आना हुआ? राजा ने अपने भाई से पूछा। आपकी तबीयत ठीक नहीं लगती, इसलिए हाल पता करने चला आया, भद्रसेन विनम्रतापूर्वक बोला। तब राजा द्रवित आवाज में बोला, क्या बताएं, रानी ने सुबह से जल तक नहीं छुआ। इस पर भद्रसेन ने धीमे स्वर में कहा, बुरा ना माने तो एक बात कहूं। हाँ हाँ कहो, राजा ने उसे अनुमति दी। तब भद्रसेन बोला, जितना दुख आपको हीरों के खो जाने का है और जितना मोह रानी के प्रति है, काश इतना प्यार अपनी प्रजा के प्रति होता है। राजन के असली हीरे उसकी प्रजा होते हैं भाई साहब। ये सुनकर राजा की आंखें खुल गई। तभी भद्रसेन ने एक रहस्य उद्घाटन किया। भ्राताश्री, हीरे सही सलामत हैं। ये सब मैंने आपकी आंखें खोलने के लिए किया था, मुझे क्षमा करें, भद्रसेन हाथ जोड़ते हुए बोला। ये सुनते ही राजा ने भद्रसेन को गले से लगा लिया और कहा, तुमने मुझे असली हीरो की पहचान करा दी भद्र। तो बच्चों, कथा का सारांश है, कर्तव्य ही असली धरोहर है।